LIC Policy Holder के लिए जरूरी खबर 24 अक्टूबर तक करें ये काम वरना नहीं मिल पाएगा पालिसी का पैसा दोस्तों अखिर ये कौन सा काम है जिसे नहीं करने की वज़ा से आपका पैसा नहीं मिल पाएगा तो चलिए जानते हैं ये कौन सा काम है अगर आपकी भी LIC की Policy बंद हो गई है तो ये हैं आपके लिए जरूरी खबर है LIC अपने घ्राकों के लिए एक शानदार तौफा लेकर आई है जिसमें आप अपनी बंद होई Policy को सस्ते में शुरू कर सकते हैं कंपनी की तरफ से LAPS हो चुकी Policy के लिए Revival Scheme चालाई गई है जिसके तहट ही आप अपनी पुरानी Scheme को शुरू करा सकते हैं और दोस्तों अगर आपकी भी कोई Policy बंद हो चुकी है और आप उसे दोबारा से चालू कराना चाते हैं तो आपके पास बहुत ही शानदार मोका है और आप इस काम को 24 अक्टूबर तक करा सकते हैं अगर आपकी Policy बंद पड़ी है तो इसे 24 अक्टूबर तक जरूर शुरू करा लिजिए क्योंकि आपको LIC यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डिसकाउंट दे रही है आपकी जो लेटवी होगी उस पर पूरा का पूरा डिसकाउंट मिलेगा कितना डिसकाउंट मिलेगा आपकी Policy पर वो डिपेंड करेगा अगर आपको जानना है कि आपकी Policy पर कितना डिसकाउंट मिलेगा तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं इसके उपर मैंने detail में वीडियो बनाया हुआ है कि किसको कितना discount मिलेगा LIC ने यह discount offer ऐसे policy धारकों के लिए शुरू किया है जो किसी वज़ा से premium जमा नहीं कर पाई थे जिसकी वज़ा से उनकी भीमा policy बंद हो गई थी और दोस्तो हाँ, ulip plan revive नहीं हो सकते policy holder, ulip और higher discover policy को छोड़ कर अपनी सभी policy revive करा सकता है, मतलब चालू करा सकता है LIC के मताबिक ulip plan के अलावा सभी तरह की policy को फिर से चालू करने का मौका दिया गया है लेकिन इसमें भी कुछ शर्ते रखी गई है जैसे वही policy फिर से चालू हो पाएगी जिसका premium कम से कम 5 साल पहले जमा किया होगा मतलब अगर आपकी कोई भी policy बंद हो गई है और उसे 5 साल हो गए है तो आप उसे चालू करा सकते हैं वो भी discount के साथ तो दोस्तो धेर मत कीजिए अगर आप अपनी policy को revive कराना चाते हैं और अपना risk cover दोबारा से चालू कर रखना चाते हैं तो आप अपनी policy को revive करा लीजिए और इसमें आपके क्या-क्या documents लगेंगे उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करके हमें support करना धन्यवाद